देखे अब जो हमारा टॉपिक वो है कैलेंडर सिस्टम एक कैलेंडर एर में हमारे पास 365 देज फाइव आर्स 48 मिनिट्स एन 11 सेकंड्स होते हैं तो अप्रॉक्स हम कह सकते हैं हमारे पास 365 इंट्व 6 आर्स होते हैं देखे जब जब वह 4 साल बाद आता है तो हम उसको एक दिन मालने ते हैं and this is the reason कि वहां पे हम वो हमारा लीप यर कंसिडर होता है ठीक है तो लीप यर में हम कहते हैं हमारे पास 365 आर्स होते हैं every century is not a leap year for example 100, 200, 300 ठीक है कुछ exceptions है उनको छोड़के every century is not a leap year ठीक है येक important चीज़ है और every fourth century is a leap year for example 400, 800, 1200, 1600 जो भी fourth century होगी वो हमारी leap year होगी ठीक है अब हमने find out करना है odd days ये सबसे important चीज़ है और यही concept को हमें ध्यान रखना होगा problems को solve करते हुए कि कितने odd days होते है एक normal ordinary year में तो 365 divided by 7 ठीक है अगर उसको आप करो के तो आपका एक दिन खाली बचता है ठीक है तो एक ordinary year में आपके पास जो number of odd days होते है वो क्या होते है 1, 1 will be the answer 1 odd day होता है ठीक है और एक leap year में that means 366 divided by 7 हमारे पास वहाँ पे कितने odd days होते है 2 odd days 2 odd days वहाँ पे होते है तो आईए कुछ एक base cases लेते हैं और उनके बाद हम problems को solve out करना चालू करेंगे questions कुछ इस परकार होती है let's say for example 18th October 1989 को कौन सा दिन रहा था तो यह odd days को हमने निकाल के हम questions को solve out करेंगे आईए सबसे पहले कुछ base case को हम पढ़ते हैं आईए सबसे पहले हम कुछ base cases देखते हैं for example सबसे पहले हम देखते हैं कि 100 years में हमारे पास कितने number of odd days होंगे तो आप जानते हो 100 years में हमारे पास कितने leap years होंगे 24 leap years होंगे 24 leap years 25 नहीं होंगे because मैंने अभी अभी आपको पताया every century is not a leap year except every 4th century this is not a 4th century ठीक है तो 24 leap years होंगे यहापे और आपके जो 76 आपके यहापे जो बाकी बच्चों हैं वो क्यों हो जाएंगे non leap years हो जाएंगे तो आप जानते हो कि 8 leap year में कितने odd days होते हैं 2 odd days होते हैं मैंने अभी अभी आपको पताया था ठीक है और एक non leap year में हमारे पास कितने odd days होते हैं कि अवल एक odd day होता है ठीक है तो अगर total number of odd days यहापे कितने हो जाएंगे 48 odd days हो जाएंगे और यहापे कितने हो जाएंगे आपके 76 odd days हो जाएंगे तो इन दोनों का अगर मैं plus करूँ तो मुझे कितने मिलते हैं 124 और 124 को अगर मैं divide करता हूँ 7 से तो बाकी बचों यह remainder नहीं divide हो पा रहे वो कितना मिलेगा 5 days तो 5 odd days मुझे मिलेंगे किसमे 100 years की century में ठीक है तो इसी प्रकार अब हम 200 years का निकालते हैं तो 200 years के लिए हम 100 years का base case यूज करेंगे कि एक अगर 100 years में हमारे पास 5 odd days होते हैं तो 200 में कितने होंगे 5 into 2 that will be 10 odd days तो 10 को अगर इन मैं अगर divide कर सकता हूँ 7 से तो यहाँ पर मुझे कितना मिलेगा 3 odd days मिलेंगे 3 odd days किसमें 200 वाले years में और अगर मैं 300 वे लेता हूँ then 300 years में कितना होगा 5 into 3 यह 5 आप समझ गए न कहां से आ रहा है यह जो 5 हमने निकाला था वो यह यहाँ पर आ रहा है ठीक है 5 into 3 this will be how much 15 15 divided by again मैं यहाँ पर 7 करूँगा that means जो remainder आएगा यह कितना आएगा 1 तो 1 odd day कहां पर मुले मिलेगा 300 years में ठीक है इसी परकार अगर 400 का निकालूँगा तो 400 years में कितने होँगे odd days 400 years में होँगे 5 into कितना 4 कितना हो गया यह आपका 20 20 हो गया तो 5 into 4 यह हो गया आपका 20 plus इसमें हम 8 day और add करेंगे यह 8 day इसलिए add होगा because 400 years होते हैं वो आपकी एक leap century होती है तो यह आपका 1 add आपका इसलिए यहाँ पर किया तो total number of days आपकी कितने होगे 21 होगे 21 days होगे 21 days अगर डिवाइड इवाइड पर 7 करूँगा तो मुझे कितना मिलेगा 00 odd days होगे आपके 400 years में तो यह वो base cases थे जिनकी मदद से हम questions को solve करेंगे तो आई यह question को देखते हैं देखिए यह question दिया हुआ है जिसमें हमसे कहा गया है कि 18th October 1989 को कौन सा दिन रहा होगा ठीक है तो इन तरह की problems को solve करने के लिए odd days को हमें जाना जरूरी है odd day 1 is Monday odd day 2 is Tuesday and so on ठीक है तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे 1918 दाई दिया होगा है तो सबसे पहले हम 1900 का निकालेंगे कि इसमें कितने odd days होते हैं तो आपको पता है 1600 में तो odd days आपके कितने होंगे 0 होंगे because it's a 4th century और 300 में हमारे पास यहाँ पर कितने होते है 300 में अभी अभी हमने निकाला था अगर आप देख सकते हो तो यहाँ पर हमारे पास odd day निकलते हैं 1 तो एक odd day मिलेगा हमें 1900 सेंचुरी में तो यह हम यहाँ पर लिख सकते हैं 1 odd day you will get in 1900 अब हमने देखना है 89 89 वाला पार्ट है that means 88 तो complete हो गए और 89 तो वाला जो साल चल रहा वहाँ पर आपके 18th October तक हमने odd days को calculate करना होगा तो सबसे पहले जो 88 years का हम निकालने 88 years में हमारे पास कितने leap years आएंगे 22 leap years आएंगे और प्लस आपके 66 आपके ordinary years आएंगे ठीक है ordinary year आपके 66 हो गए तो एक leap year में हमारे पास कितने odd days रहते हैं 2 that means 44 odd days आपके यहाँ पे रह गए और आपके जो ordinary years थे उसमें एक ही odd day रहता है that means आपके वहाँ पे कितने रहेंगे 66 odd day रहेंगे that means 66 plus 44 is equal to 1110 that means आपका divided by 7 करूँगा तो यहाँ पे 88 years में मुझे कितने odd days मिलेंगे 5 odd days यहाँ पे मिलेंगे ठीक है अब बाकी बच्चे जो 89th year जो चल रहा है वहाँ पे 18 तक calculate करना होगा that means 8 क्योंकि October चल रहा है तो that means आपका आपका वहाँ पे January निकल चुका है January, February, March, April May, June, July August, September और October जो चल रहा था ठीक है तो January में 31 का महिना होता है 28 तक आपके divided by 7 बिलकुल हो जाता है that means 3 आपके यहाँ पे रहेंगे आपके number of odd days January में तर अगर आप February February का देखते हूँ, February क्योंकि 28 का महिना हो because it's a non-leap year that means February में आपके कितने रहेंगे 0 रहेंगे, odd days because 28 divided by 7 रहेंगे आपके 0 रहेंगे March में आपके 3 रहेंगे April में आपके कितने रहेंगे 2 रहेंगे, पिर May में 3 रहेंगे, June में आपके 2 रहेंगे July में 3 रहेंगे August में भी 3 रहेंगे, September में 2 रहेंगे October, October में 18 तारिक हमारी है that means 14 तक तो हम कर सकते हैं और उसके बाकी-बाकी balance जो हमारे पैचे 4 दिन ठीक है, 4 odd days आपके रहेंगे तो total इनका अगर मैं करूँ 3 plus 3, 6 6 plus 5, 11 11 plus 5 आपका हो जाएगा 16, 16 plus 5, 21 plus 4, 25 तो 25 divided by 7 तो हमारा यहाँ पर remainder बचता है कितना 4 days 4 odd days हमारे यहाँ पर बचेंगे जो इस वाली 89 years के हो गए ठीक है, 89 years में हमारे 4 odd days बचेंगे that means पहला हमारा यहाँ से एक यह बचा था second equation से यहाँ है, third equation से यहाँ है कि अगर मैं final odd days निकालू तो मुझे मिलेगा 1 plus 5 plus 4 that means इसका divided by 7 करूंगा तो remainder कितना आ रहा है that means 10 divided by 7 इसमें remainder मुझे मिलेगा 3 third odd day ठीक है और मेरे आपको पताया था Monday को हम first odd day मानते हैं that means Wednesday will be the answer Wednesday पढ़ेगा इस तारीक को Wednesday will be the answer to this question आईए एक और question देखते हैं 26 January 1950 को हमने निकाल ला है that means सबसे पहले हम 19th 100th century का निकालेंगे 19th 100th century का मैंने अभी अभी भी देखा था कि one odd day रहेगा ठीक है जो हमने previous example में देखा था फिर 49 years में देखते हैं 49 years जो बाकी थे उसमें कितने रहेंगे 49 years में आपके 20 leap years रहेंगे और आपके 37 आपके ordinary years रहेंगे तो that means number of odd days आपके यहाँ पे कितने हो गए 24 और यहाँ पे हो गए आपके 37 which accounts to almost like 4 plus 7 आपका हो गए 1 और यहाँ पे हो गए 61 61 divided by 7 जब मैं करूँगा तो मुझे यहाँ पे remainder कितना मिलता है 5 odd days तो 5 odd days मुझे यहाँ पे मिले ठीक है इसके बब 1950 के January के महिने के odd days निकालने थे क्योंकि January स्टार्टिंग का महिना है और उसकी 26th date है that means कि वहाँ पे 21 तक तो कोई रिक्कत नी थी तो 5 odd days जो 5 days हमारे balance बचेते हैं वो हमारे odd days हो देंगे तो 5 odd days आपके निकलेंगे 26th January 1950 से तो यह हमारी तीसरी equation हो गई तो इनका अगर मैं total लगर number of odd days 1 plus 5 plus 5 that means 11 odd days निकले ठीक है 11 odd days से divided by 7 कर सकता हूँ that means 4th odd day मुझे मिला है 4th odd day that means Thursday will be the answer to this question Thursday answer होगा उस तारीक को कौन सा दिन पढ़ा था Thursday पढ़ा था